नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है इस session में। Current Chacha के इस एपिसोड में आइए देखते हैं कि आज के पेपर यानी कि 2 फरवरी को क्या-क्या ऐसा news आइटम था जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है यूपीएससी के लिए। हालांकि आज के पेपर में बजट और बजट की चीज़ें काफ़ी भरी हुई हैं, जिसको हम लोग अलग से भी कर चुके हैं और करते भी रहेंगे। आज वही news आइटम देखते हैं जो बजट के थोड़ा सा हटके था और जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो क्षमा चाहेंगे आप लोगों से कि सुबह नहीं आ पाए हम, और I just wanted this session to happen anyhow, तो तबीयत जैसी भी करके जो भी हो सका करके ये session किया जा रहा है। तो आज के लिए क्षमा प्रार्थी रहेंगे कि नहीं कर पाए, और शायद कल भी कोशिश करेंगे कि कर लेंगे, पर अगर नहीं ठीक रही तबीयत तो हम आपको ज़रूर session ज़रूर होगा, पर ज़रूरी नहीं कि लाइव उस समय 8 बजे हो तो हम आपको इंतला कर देंगे। आइए चालू करते हैं आज का session. This is your Current Chacha. This is Chandramouli in front of you and I think we have been meeting since long now. और कोशिश हमेशा हम यही करते हैं कि जो वादा करना है वो निभाना है, और जितना कोशिश हो सके स्टैंडर्ड कंटेंट देने का वो आप तो हम ज़रूर दें। इस टेलीग्राम चैनल को आप लोग फॉलो कर लीजिएगा, और एक टेलीग्राम ग्रुप है जिसको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, चंद्रमौली एस आई आर। फ़ायदा यही रहेगा कि काफ़ी चीज़ें होती रहती हैं तो आपको कुछ ना कुछ वहाँ पे सीखने को ही मिलेगा, तो आप टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं। टॉप एजुकेटर्स हैं, कोशिश कर रहे हैं आपको बेस्ट कंटेंट देने का। इस कंटेंट को यूज़ करिए और क्रैक करिए इस एग्जामिनेशन को, यही हमारी मंशा है। जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया कि हमारे कुछ अब बैचेस भी चालू हो रहे हैं एनसीईआरटी के। उसी सिलसिले में कल से एक बैच चालू हुआ है एनसीईआरटी का, ये 3 महीने के ड्यूरेशन के साथ है। आप ऐसा कोई भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं सीएमसी कोड यूज़ करके। लाइव क्लासेस मिलेंगी, टेस्ट मिलेंगे और काफ़ी कुछ आपको फ़ायदा मिल सकता है। आरंभ बैच है जो हमारा 27 तारीख से ऑलरेडी चालू हो चुका है। ये इंग्लिश बैच है, हिंदी और इंग्लिश का। टॉप एजुकेटर्स यहाँ भी पढ़ाएंगे आपको, तो आप सीएमसी कोड इस्तेमाल करके इसको भी ले सकते हैं। जैसा कि अभी सीएमसी कोड पे हम आपको बता रहे हैं, तो ऑफर मिलता है, जैसे आप प्लस लेंगे, आइकॉनिक लेंगे, तो आप जो भी आपको चुनना है, जो भी आपको लेना है, मान लीजिए 18 महीने 12 महीने का, तो जैसे ही आप सीएमसी कोड लगाते हैं उसमें एक ऑफर आ जाता है, 10% ऑफ हो जाएगा। जैसे अगर आप प्लस लेते हैं 2 साल का तो आपका ऑफर आ जाएगा और आपको टोटल 70,000 का पड़ेगा। अगर आप 1 साल का लेते हैं तो आपको 52,000 का पड़ेगा। तो ये ऑफर चल रहा है, अगर जिसका भी मन हो लेने का और हमारे साथ जुड़ने का मन है आपको, तो आप सीएमसी कोड इस्तेमाल करके ले सकते हैं। फरवरी में एक ऑफर आया है नोट्स बोनांजा का। अगर आप UPSC CSE plus GS combo subscription लेते हैं of 2 years and above, you will get CSE notes absolutely free. ये खाली 4 तारीख तक वैलिड है। जो भी अभी लेता है प्लस में, प्लस जीएस या कॉम्बो, उनको ये मिलेगा सीएसई का notes complimentary free. CMC code याद रखिएगा ताकि आपको फ़ायदा मिल सके।
आइए चालू करते हैं आज का session. और चालू करने से पहले बस एक ही बात बोलेंगे कि निरंतरता ही वाकई में बहुत चीज़ों को बदल सकती है, और अगर हम लोग निरंतर हैं तो कुछ भी हम लोग बदल सकते हैं। समय लगता है और भाग्य में अगर हो, भाग्य थोड़ा सा साथ दे दे तो निरंतरता बहुत बड़ा एक हथियार है जो आपके पास होने वाला है, और हम लोग वही कोशिश कर रहे हैं। ये सारी थीम्स है जिस पर हम लोग वर्क कर चुके हैं, करते जा रहे हैं। यहाँ कुछ नई थीम्स ऐड हो रही हैं, जैसे कि हमने आपको ऐड की है इंडिया म्यांमार ऐड हो चुका है और इंटरनेशनल ऑर्डर ऐड हुआ है। हम एक नया थीम ओपन कर रहे हैं, अभी हम समझाएंगे क्यों। आइए चालू करते हैं session. US destroyed arms control pact Moscow. Russia बोलता है कि यूएस ने आर्म्स कंट्रोल जो ट्रीटी थी उनके बीच की, उसको यूएस ने भंग कर दी है। अब ये हमारे भारत से डायरेक्ट जुड़ा भी नहीं है, पर ये ऐसे news आते रहते हैं, तो इसको हम एक इंटरनेशनल ऑर्डर के तहत एक थीम बना लेते हैं। यहाँ पे ऐसी कोई भी घटना जो इंटरनेशनल ऑर्डर की हो रही होगी, भले यूक्रेन की हो, भले बुर्किना फासो की हो, कोई भी ऐसी चीज़ हो, हम लोग इंटरनेशनल ऑर्डर के तहत इन चीज़ों को पढ़ लें। हालांकि बहुत चीज़ें यहाँ पे नहीं पढ़ना होता है, परंतु फिर भी हमें आइडिया होना चाहिए कि इन दोनों के बीच में ऐसी क्या ट्रीटी थी और हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट। आइए देखते हैं। रशिया और यूएस के बीच में एक ट्रीटी चलती थी जब ये लोग होड़ में थे अपने वेपन्स को बनाने में, तो इनके बीच में फिर एक ट्रीटी साइन की गई ताकि पीस बनी रह सके कि अपने जितने इन लोग के आर्सनल्स हैं उन पे कंट्रोल करना है। आप नाम सुनते होंगे या अगर नहीं सुने तो आज देख लीजिएगा। New START treaty was the last remaining arms reduction pact. ये जो ट्रीटी की बात की जा रही है, यूएस रशिया को बोल रहा है, रशिया यूएस को बोल रहा है कि जो हमारे बीच में आर्म्स रिडक्शन ट्रीटी है जिसका नाम न्यू स्टार्ट ट्रीटी है, इन लोगों का कहना है कि अब आप एक दूसरे पे इल्जाम लगा रहे हैं कि भंग कर दी है आपने, इसको वायलेट कर दिया है। तो जो न्यू स्टार्ट ट्रीटी आखिर ये क्या है? ये एक तरह का ट्रीटी था between the former cold war rivals and caps to 1550 the number of nuclear warheads. मतलब 1550 तक के न्यूक्लियर वॉरहेड नंबर में आपको रखने हैं अपने पास, बस इतना ही कैप रखना है। That can be deployed by Russia and United States of America. तो होड़ ना मचाते हुए, रेस ना करते हुए आपको अपने न्यूक्लियर आर्सेनल्स को कैप कर देना है, मतलब इससे ज्यादा नहीं रखना है। ये 2011 में लागू हो चुका था new START treaty. It continues the bipartisan process of verifiably reducing. अब एक दूसरे में जाके ये लोग चेक कर सकते थे, यूएस रशिया में जाके चेक करेगा, रशिया यूएस में आके चेक करेगा। By limiting both sides to 700 strategic launchers and 1550 operational warheads. मतलब वॉरहेड्स आपके पास 1550 होंगे और 700 आप स्ट्रेटेजिक लॉन्चर्स रख सकते हो। नंबर इंपॉर्टेंट नहीं है, पर इंपॉर्टेंट है कि एक ट्रीटी है जहां पे आप अपने आर्सेनल्स को लिमिट कर रहे हैं। इसका 10 साल का ड्यूरेशन था, मतलब 2011 से 2021 तक चलना चाहिए था, परंतु इसको एक्सटेंड कर दिया गया और ये अब 2026 तक के लिए लागू है। तो न्यू स्टार्ट ट्रीटी 2026 तक के लिए लागू है। तो क्या ये यही एक लौती ट्रीटी थी? नहीं, ऐसा नहीं है।
स्ट्रैटेजिक आर्म्स लिमिटेशन टॉक, जिसको सॉल्ट के नाम से जाना जाता है, 1969 में कवायद चालू होती है। Under the interim agreement both sides pledged not to construct new intercontinental ballistic missile silos, not to increase the size of existing ICBM silos, and capped the number of submarine launched ballistic missile. तो ये ऐसा नहीं है, 1969 ऑनवर्ड्स अगर आप देखेंगे, सॉल्ट इसका नाम है, स्ट्रैटेजिक आर्म्स लिमिटेशन टॉक। तो ऑलरेडी जब लोगों के मन में डर बैठ चुका था तो ऐसे टॉक्स चालू हो चुके थे। फिर आती है आपकी स्टार्ट वन treaty, START one strategic arms reduction treaty, strategic arms reduction treaty START one 1991 में साइन होती है and agreement required the destruction of excess delivery vehicles. जितने एक्सेस डिलीवरी व्हीकल्स हैं, जो नंबर आपने कैप किया है उससे ज्यादा जितने हैं आपको डिस्ट्रॉय करने हैं, which was verified using an intrusive verification regime that involved on-site inspections. इसके बाद आता है स्टार्ट टू। स्टार्ट टू है स्ट्रैटेजिक आर्म्स रिडक्शन ट्रीटी 2, 1993 में साइन होता है and it called for reducing the deployed strategic arsenals 3000 to 3500 warheads. आपको अपने जो डिप्लॉयड आर्सनल्स हैं उसकी वैल्यू 3000 से 3500 रखनी थी and banned the deployment of destabilizing multiple warhead land-based missiles. तो समझने की बात यह है कि सॉल्ट हो, स्टार्ट वन हो, स्टार्ट टू हो, या फिर जो न्यू स्टार्ट ट्रीटी है जिसकी अभी हमने बात की थी पहले, ये सारे ही कोशिश कर रहे हैं ट्रीटी कि ये जो दो राइवलरी पावर है इनके बीच में वॉरहेड कम से कम कैप्ड रहे, नहीं तो एक दूसरे के होड़ में, रेस में ये इतने आर्सनल्स बना लेंगे, इतने वॉरहेड्स बना लेंगे कि जीना मुश्किल हो जाएगा और वर्ल्ड स्टेबिलिटी नहीं रह जाएगी। तो ये सबसे बड़ी बात है इस पूरे news आइटम से निकलते हुए आती है। स्ट्रैटेजिक ऑफेंसिव रिडक्शन ट्रीटी, आइए देखते हैं शॉर्ट। तो आपका पीटी बन सकता है, कुछ नाम आपको दिए जा सकते हैं और लिखेगा कि किन से रिलेटेड है या कौन सा किससे रिलेटेड नहीं है। शॉर्ट है आपका strategic offensive reduction treaty, signed in 2004, under which the United States and Russia reduced their strategic arsenals to 1700 to 2200. तो स्टार्ट 2 के बाद सॉर्ट भी आया 2004, जिसमें आप अब अपने स्ट्रैटेजिक वॉरहेड्स को रिड्यूस कर रहे हैं 1700 से 2200 के बीच में। फिर आता है START, signed in 2010, strategic arms reduction treaty signed in 2010, a legally binding verifiable agreement, और इसी में बात हुई थी कि 1550 तक आपको रखना है।
और 2011 में न्यू स्टार्ट होता है और उसको कंटिन्यू किया जा रहा है अभी तक 2026 तक के लिए वो कंटिन्यू है। पिछले साल एक news आई थी कि रशिया ने मना कर दिया इंस्पेक्शन से कि यूएस हमारे इंस्पेक्शन नहीं करेगा। अब रशिया बोल रहा है कि यूएस मना कर रहा है और ये ब्लेम गेम कर रहे हैं। समझने की बात यह है कि दोनों ऐसे ही कंट्री हैं जो सर्वनाश कर सकते हैं एक दूसरे का भी और इस दुनिया में तबाही मचा सकते हैं। तो इन लोग के स्ट्रैटेजिक वॉरहेड्स पे हमें कुछ ना कुछ तो विश्राम लगाना ही पड़ेगा और शायद ये ट्रीटीज अगर कामयाब हुई तो ये लोग कम से कम अपने वॉरहेड्स को केप्ट रखेंगे। तो ये हम इंटरनेशनल ऑर्डर के तहत लिखे थे। आइए दूसरा टॉपिक देखते हैं। Russia gains in Donetsk campaign, Ukraine seeks fighter jets from allies. कुछ भी नहीं है और हमें बिल्कुल हमें मतलब नहीं है, ये ट्रांजेक्टरी news है, हमें मतलब नहीं है। पर हमें एक दो नाम है जो हम आपको पहले भी दिखाए थे, तो लोकेशन बेस्ड ही मेरा थीम है, प्लस इंटरनेशनल ऑर्डर है क्योंकि वॉर चल रहा है, तो बस इतना ही हमें पता होना चाहिए। पर लोकेशन बेस्ड है, हमने आपको पहले भी दिखाया था, फिर से एक बार दिखाना चाहते हैं क्योंकि जो लोग नए जुड़ते जा रहे हैं उनको हम बता दें कि यहाँ पे थीमेटिक पढ़ाई हो रही है और थीम बना बना के अगर आप अपनी चीज़ों को तैयार रखेंगे तो आप बस छः महीना दीजिए, आप बहुत पावरफुल फील करेंगे। इस मैप को देखिएगा आराम से, डोनेट्स्क का आप देख सकते हैं। एक और नाम इसमें है बखमुत। बखमुत हमने आपको पहले भी दिया था, डोनेट्स्क बखमुत, यह है लुहांस्क रीजन, यह है लुहांस्क रीजन। तो आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए, डोनेट्स्क और लुहांस्क नॉर्मली अब आप लोग को पता है, पर बखमुत नहीं पता होगा। बखमुत भी काफी news में चल रहा है। बखमुत, ज़ेपोरोजिया जहां पे न्यूक्लियर पावर प्लांट है, यूरोप का सबसे बड़ा माना जाता है, ये ज़ेपोरोजिया है, ये आपका है बखमुत, ये है डोनेट्स्क और ये है लुहांस्क, ये यूक्रेन की टेरिटरी है। ठीक है, कमेंट करके बताइएगा कि यूक्रेन के जो कैपिटल है क्या वहां से कोई एक इंपॉर्टेंट नदी निकलती है या नहीं निकलती है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। आइए, Sweden cannot join NATO if burning of the Quran is allowed, Erdogan, uh, the president of Turkey, Tayyip Erdogan, he said that Sweden को हम अलाउ नहीं कर सकते हैं कि वो आए नाटो में। खैर, हमारा थीम यहाँ पे फिर से इंटरनेशनल ऑर्डर होने वाला है। Theme is international order, theme is international order, और इस इंटरनेशनल ऑर्डर की थीम पे कुछ चीजें लिख लेते हैं। अब हमें यहाँ पे बहुत कुछ समझने की जरूरत तो नहीं है, पर फिर भी नाटो कौन सी कंट्रीज हैं और क्या इंपॉर्टेंट कंट्रीज नहीं है, इस पे देखना होगा। आपके सामने एक मैप है, आराम से इस मैप को देखिए। ये जितना आपको ब्लू में दिख रहा है ये सब नाटो मेंबर हैं।
स्वीडन और फिनलैंड ने अपनी इच्छा व्यक्त की है कि वो भी नाटो के मेंबर बन जाए। ये आपका स्वीडन है, ये फिनलैंड है। नॉर्वे ऑलरेडी आपका मेंबर है। तो प्रश्न इसमें अगर ये आता है कि all the Scandinavian countries currently are not members of NATO, तो ये गलत होगा क्योंकि ऑलरेडी नॉर्वे इसका मेंबर है, परंतु स्वीडन फिनलैंड नहीं है, ये बनने में लगे हुए हैं। खैर, ये आप देख सकते हैं आयरलैंड, ये भी मेंबर नहीं है। आप स्विट्जरलैंड देख सकते हैं और आप देख सकते हैं ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया भी मेंबर नहीं है, स्विट्जरलैंड ऑस्ट्रिया भी मेंबर नहीं है। तो एक्सेप्शनल लिस्ट कई बार वो पूछ सकते हैं जो आपको याद रखनी है। प्लस स्वीडन और फिनलैंड इस बार आ सकता है क्योंकि ये अप्लाई कर रहे हैं, पर कुछ लोग इनके विरुद्ध में खड़े हैं। जैसे टर्की बोलता है कि कहाँ आप स्वीडन को लेके आ रहे हैं, वहाँ पे चीज़ें अभी व्यवस्थित नहीं है, ये टर्की इनको बोलता है। तो टर्की तक आप देख सकते हैं पूरा फैल गया है। बेलारूस रशिया के कंट्रोल में इसलिए नहीं है, यूक्रेन को रशिया नहीं चाहता कि जाए इसलिए नहीं है। ठीक है, एक दो चीजें और हम आपको दिखाना चाहेंगे यहाँ पे। स्वीडन को देख लेते हैं, आइए। आपके सामने स्वीडन का मैप है। स्वीडन की कैपिटल है स्टॉकहोम और नॉर्वे आपका, सॉरी नॉर्वे तो आपका ये हो गया ऑस्लो हो गया जो कि है, फिनलैंड हो गया आपका हेलसिंकी। अब एक चीज आप देख सकते हैं कि ये जो आर्कटिक सर्कल है, Arctic Circle is crossing Sweden, Finland and even Norway. The Arctic Circle is crossing और cutting Finland, Sweden and even Norway. ये इसको कट कर रहा है। अगर वो पूछते हैं आपसे कि क्या स्टॉकहोम आर्कटिक सर्कल पे है? नहीं। क्या हेलसिंकी या ओस्लो है? नहीं। लगभग ऑलमोस्ट ये पैरेलल है 60 डिग्री के आसपास। ये 66 एंड हाफ डिग्री का है आर्कटिक सर्कल। एक छोटी सी चीज है जो आपको याद रखनी है। नाटो के बारे में बात किया जाए तो आप लोग को नॉर्मली भी पता होगा, ये एक मिलिट्री अलायंस है। नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी, इसको वॉशिंगटन ट्रीटी भी कहा जाता है। 1949 में साइन हुई थी। यूएस इसमें है, कनाडा है and several western European countries are already there in it NATO में। स्वीडन फिनलैंड ने अपना इच्छा जाहिर की है कि अब हमें नाटो में जुड़ना है, और अभी कुछ लोग इसके खिलाफ भी हैं, कुछ लोग इनके समर्थ में भी हैं, इनके साथ भी हैं, पर देखते हैं कैसे चीजें टर्न अप होती हैं। आइए, India US step up strategic ties with technological plans. वैसे तो हमें बहुत कुछ इसमें से नहीं मिला था, बहुत नॉर्मल लिखा हुआ है, पर फिर भी कुछ एंगल एनालिसिस का हम लोग निकाल सकते हैं। तो हमारा थीम हो गया इंडिया यूएस, आपने ऑलरेडी लिख रखा है इंडिया यूएस का थीम। इस पूरी कहानी में से कुछ निकलने वाला है, आइए देखते हैं क्या।
एक आईसीईटी करके है, initiative on critical and emerging technologies. It is an initiative on critical and emerging technologies. तो भारत और यूएस चाहता है कि हम कुछ टेक्नोलॉजीज पे वर्क करें जो कि इमर्जिंग है, क्रिटिकल है, उन पे वर्क करें। हमारे लिए भी इंपॉर्टेंट है, उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं क्या-क्या है। The ICET, that is Initiative on Critical and Emerging Technology, seeks to build supply chains which increase co-production and co-development between the countries and increases linkages between the countries, startup ecosystems, both governments said in their statement. <clears throat> इनका मतलब था को-प्रोडक्शन, को-रिसर्च और कोऑर्डिनेशन के साथ हम लोग कुछ करते हैं ताकि हमारे लिए भी फायदा हो, आपके लिए भी फायदा हो। वहां पे आप भी कुछ बना रहे, हम भी बना रहे, तो को डेवलपमेंट किया जाए। तो they wanted to build up a supply chain which increases co-development, co-promotion and co-production so that we can strengthen innovation ecosystem, defense innovations and technology cooperation. मतलब डिफेंस के लिए भी, इनोवेटिव इकोसिस्टम के लिए भी, resilient semiconductor supply chains, semiconductor supply chain, semiconductor का डिमांड बहुत बढ़ रहा है, इसके लिए भी, स्पेस के लिए भी, स्टेम जो कि आपका साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मेडिकल के लिए है वो, एंड नेक्स्ट जनरेशन टेलीकम्युनिकेशन जैसे कि आपका फाइव जी और सिक्स जी भी है, फाइव जी और सिक्स जी भी है। तो आईसीईटी के तहत इन सारे फैक्टर्स और पैरामीटर्स पे या इन फील्ड्स पे वर्क किया जाएगा, साथ साथ को प्रोडक्शन की बात की जा रही है। There must be a mechanism to cooperate on quantum computing जो कि काफी news में रहता है, AI, developing a new defense industrial cooperation, supporting the development of semiconductors etcetera. तो लगभग वही बातें हैं बार बार जो आ रही हैं। जो लोग नया देख रहे होंगे तो ये मत सोचिएगा कि इसी एनर्जी के साथ डेली रहता है, आ, गला कई बार नहीं काम करता है उतना, तो इसीलिए थोड़ा सा धीरे बोल रहे हैं। पर मुद्दा ये है कि आप थीम में लिख लें कुछ, लिखना आपको ये है ICET as a mechanism for co-production, co-development and certain technological researches that would be going on. इसके तहत हम देखेंगे कि बहुत कुछ बनाया जाएगा और जब हम को प्रोडक्शन करते हैं तो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर भी इजी हो जाता है।
अब the initiative comes at a time when the US is seeking to outcompete China in critical technologies and tighten the screws on China's semiconductor industry. China का सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री काफी स्ट्रांग है, चाइना के पास रेयर अर्थ का भंडार है, परंतु सप्लाई चेन में कोई डिसरप्शन ना आए इसीलिए यूएस भी काफी कुछ करता रहता है और भारत के साथ मिलकर उसने आईसीईटी की भी बात की है। हमें किसी पे डिपेंडेंट नहीं होना है, तो ये मूव हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम नहीं चाहते चाइना पे बहुत कुछ हमारा डिपेंडेंट रहे, यूएस भी नहीं चाहता। तो ये मूव को आप दो नजरिए से देख सकते हैं, या तो एडवांसमेंट के तौर पे या फिर चाइना के विरुद्ध देख सकते हैं। पर हर चीज को चाइना के विरुद्ध देखना ठीक नहीं है। हम लोग we are already developing the technologies, we are into research and everything, so we are trying to develop things together. So not everything is against China, not everything is done with China in mind. So maybe we'll not go with that, but we will go with only one thing that yes, we are doing this because it is the necessity of the hour. इस जरूरत है इसलिए हम कर रहे हैं। आइए अगले news आइटम की चलते हैं और ये है Odisha may prove to be the first mover on PVTG development mission. कल के बजट में अनाउंस हुआ था कि 15,000 करोड़ रुपए को अलग रखा गया है एक मिशन के लिए, जो कि पीवीटीजी ट्राइबल मिशन के लिए, ताकि बेसिक सैनिटेशन, हेल्थ, एजुकेशन ये सब वहां तक पहुंच सके। तो इस आर्टिकल में ये निकल के आया है कि Odisha may be the first mover. क्यों? अब आपका सवाल ये होगा क्यों, इसका जवाब हम दे देते हैं। तो आपके पास टॉपिक लिखा होगा वल्नरेबल सेक्शंस, आपके पास टॉपिक लिखा होगा वल्नरेबल सेक्शंस, प्लीज एक बार उस पेज को निकाल लीजिएगा। PVTGs are more vulnerable among the tribal groups. आप ट्राइबल्स की बात करेंगे या ट्राइबल ग्रुप की बात करेंगे तो एक पर्टिकुलरली वल्नरेबल मतलब खास करके इनके ऊपर या इनका पॉपुलेशन बहुत कम हो रहा है, थोड़ा संकट में है, तो पर्टिकुलरली वल्नरेबल है ये, particularly vulnerable tribal groups. They have declining और stagnant population, they have low level of literacy, pre-agricultural level of technology and are economically backward. They generally inhabit remote localities having poor infrastructure and administrative support. तो PVTGs आपका पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है। थोड़ा सा भी इसका इतिहास आपको थोड़ा सा बता देंगे, पर ये वो हैं जो काफी <clears throat> ड्विंडलिंग पॉपुलेशन है, उस एरिया से दूर है जहां पे डेवलपमेंट है, उस एरिया से अभी भी ये दूर है।
1973 की बात है कि एक कमीशन आता है, Dhebar commission. It created PTGs, primitive tribal groups. Primitive tribal groups, एक अलग ग्रुप बनाया प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप का। 1975 में the government of India initiated to identify the most vulnerable tribal groups as a separate category called PVTGs and declared 52 such groups, while in 1993 an additional 23 groups were added, making it total 75. आज अगर आप बात करें टोटल हमारे पास पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स जो हैं वो टोटल 75 है, 75। Among the 75 listed PVTGs, the highest number are found in Odisha. Point to be noted. सबसे ज्यादा <coughs> PVTGs के नंबर ग्रुप 13 नंबर 13 उड़ीसा में पाए जाते हैं। इसीलिए कहा जा रहा है कि जो बजट है इसके तहत जो पैसा मिलेगा वो उड़ीसा तक पहुंचेगा और Odisha would be the first mover, the foremost mover to help the conditions of the tribal people living in its state. Followed by Andhra Pradesh. Andhra Pradesh में 12 है। तो ये भी आपके सामने पीटी का प्रश्न आ सकता है। सबसे ज्यादा 13 ग्रुप है उड़ीसा में, 12 है आंध्र प्रदेश में। 2006 में government of India renamed the PTGs as PVTGs. तो जो ये पीटीजीज थे ना, प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप्स, इन्हीं का नाम पीवीटीजीज कर दिया गया था, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स। आइए एक झलक देख लेते हैं कि कौन-कौन है। They have some basic characteristics. They are mostly homogeneous with a small population, relatively physically isolated, absence of written language, relatively simple technology, and a slower rate of change, etc. और उड़ीसा में सबसे ज्यादा नंबर ऑफ ग्रुप है, पॉपुलेशन की बात नहीं कर रहे, नंबर ऑफ ग्रुप्स की बात कर रहे हैं। उड़ीसा में नंबर ऑफ ग्रुप सबसे ज्यादा है। आप देख सकते हैं कुछ आपके सामने हमने लिखा है, देखिएगा। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना को मिला के आप देख लेंगे तो 12 यहाँ पे, जैसे कि बोडो गड़ाबा, बोंडो पोरोजा, चेचूज, डोंगरिया खोंद, ठीक है, और देख सकते हैं आप ये सब नाम है। बिहार झारखंड में भी है, असुर्स, बिरहोर, बिरिजा, हिलखरिया, झारखंड में भी सेम ही ये नाम आते हैं। गुजरात में आप देख सकते हैं कथोड़ी, कोहलिया, कोहवालिया, पधार, सिद्धीज। कर्नाटक में जेनू, कुरुबा, कोरग। केरला में आप देख सकते हैं चोला नाइकन, कादर, कट्टू नायकन, कुरुम्बाज। अभी कुरुम्बा को कुछ दिन पहले हम लोग ने डिस्कस भी किया था। छत्तीसगढ़ में मध्य प्रदेश जैसे ही है अबुज, बाइगास, बहारियाज, हिल कोरबाज। महाराष्ट्र में आपका कटकरिया है, कोल्लम है। मणिपुर में आपका मर्रम नागाज है। उड़ीसा में बिरहोर है। अब देखिएगा बिरहोर, बोंडो, दिदई, डोंगड़िया खोंद, जुआंग्स, खड़ियास, कुटिया खोंड, लंजिया सौराज, लोधताज, लोधाज, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा।
तो ये सब आपका उड़ीसा में पीवीटीजीज के तहत है और सबसे ज्यादा आपको यहीं पे दिखते हैं, तेरह नंबर पूरा गिनेंगे आप, ये तेरह होगा। आंध्र प्रदेश में बारह है। बस इतना ही आपको याद रखना था। तमिलनाडु में देख सकते हैं, त्रिपुरा में है, उत्तर प्रदेश में, वेस्ट बंगाल में और अंडमान एंड निकोबार में भी है। अब अगला प्रश्न आपके लिए है कि क्या सारे राज्यों में हमारे पीवीटीजीज पाए जाते हैं? आप नीचे कमेंट करके बताइएगा कि क्या सारे राज्यों में पीवीटीजीज पाए जाते हैं। खास करके आप आराम से देखिएगा कि क्या नॉर्थ ईस्ट में हर एक स्टेट में क्या पीवीटीजीज पाए जाते हैं या नहीं। आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। अभी आपको हिंट दे देते हैं कि आपने त्रिपुरा यहां देखा है, इसके अलावा आप देख सकते हैं कि आपको कहां पे रुकना है। मणिपुर आप यहां देख रहे हैं, तो आप सोच के नीचे कमेंट करके बताइएगा कि पीवीटीजीज नॉर्थ ईस्ट में कहां कहां नहीं पाए जाते या कहां लिस्टेड नहीं है, और क्या भारत में और राज्यों में लिस्टेड कहां पे नहीं है। आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। आइए, Protection under Domestic Violence Act not available to male members, says Delhi High Court. अब इसमें केस तो बड़ा दिलचस्प है ये, पर हम इस केस में नहीं जाना चाहते। हम बस इतना जानना चाहते हैं कि यूपीएससी के हिसाब से आप विमेन की थीम में डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के ऊपर कुछ शब्द लिख लें, कुछ पॉइंटर लिख लें हमारी तरफ से। विमेन का थीम निकाल लीजिएगा। डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005 में आता है, जिसके तहत आप देखेंगे it includes physical and mental ill treatment. इसके वर्ड्स देखिएगा, physical and mental ill treatment primarily meant for the protection of wife और फीमेल लिव इन पार्टनर्स। मतलब इसका जो उत्पत्ति हुई है वो हुई है प्रोटेक्शन ऑफ वाइफ के लिए and female live in partners के लिए, मतलब फीमेल लिव इन पार्टनर्स भी इसमें इंक्लूडेड है। Law also extends to sisters, widows और मदर्स, मतलब महिलाओं के लिए ही है। Harassment in the form of dowry demands also included. Gives women the right to secure housing. The court can also issue protection orders that prevent the abusers to harass the women by acts at her workplace. The act proposes the appointment of protection officers and NGOs. This act proposes the appointment of protection officers and NGO. A breach of protection order is a non-bailable offense. Non-bailable offense है ये। पर इस एक्ट में ठीक है, महिलाओं के लिए काफी कुछ इसमें है। Over the years and via certain editorials and reports we have found कि कई बार इस एक्ट का मिसयूज भी हुआ है, इसलिए इसके साथ कुछ इश्यूज भी हैं, जैसा कि इस हाई कोर्ट जजमेंट में भी दिखता है। हाई कोर्ट जजमेंट फिर से आप देखिएगा जो लिखा है, protection under the Domestic Violence Act is not available to male member. तो एक बात तो तय है कि ये आपका जेंडर न्यूट्रल नहीं है, ये एक्ट आपका जेंडर न्यूट्रल नहीं है। इसके साथ क्या इश्यूज हैं देखिएगा।
Abused men are not covered, this is only for women. Abused men are not covered under this law. Violence against women is often perpetrated by women herself. Example, mother-in-law, daughter-in-law, etc. ठीक। तीसरा, <clears throat> verbal abuse and mental harassment are subjective terms. मतलब प्रोटेक्शन विमेन के लिए तो है पर मेल मेंबर्स के लिए नहीं है। तो यहाँ पे violence against women is often perpetrated by women herself, एक तरह से विमेन को भी प्रोटेक्शन मिल सकता है यहाँ पे। तो विमेन हैरेस भी कर रही है और विमेन क्लेम भी कर सकती है प्रोटेक्शन, पर मेल मेंबर को कोई प्रोटेक्शन नहीं है। तो ये एक तरह से एक जो जेंडर न्यूट्रल चीज होनी चाहिए थी वो यहाँ नहीं दिखती है। Also abused men are not even thought of here. And the same problem is here as I said कि आप इतना सब्जेक्टिव टर्म रखे हैं, अगर मेंटल हैरेसमेंट तो कुछ भी हो सकता है, तो मेंटल हैरेसमेंट को प्रूफ करने के लिए पता नहीं क्या क्या करना पड़ेगा और ये सब्जेक्टिव हो जाएगा। जजेस, ऑनरेबल जजेस के हम लोग फिर विजडम पे डिपेंड करने लगेंगे कि वो क्या सोचते हैं मेंटल हैरेसमेंट क्या है। तो इसीलिए कुछ अमेंडमेंट की दरकार तो है, इसको जेंडर न्यूट्रल बनाना चाहिए। दैट इज आवर सबमिशन, क्योंकि अब सारे ही एक्ट्स आप देखेंगे तो जेंडर न्यूट्रल ही हो रहे हैं, इसको भी जेंडर न्यूट्रल बनाना चाहिए। आइए, इज जुडिशियल मेजोरिटेरियनिज्म जस्टिफाइड? बड़ा बढ़िया, बड़ा इंटरेस्टिंग है, बहुत दिमाग तो नहीं लगाना है पर इंटरेस्टिंग है। इज जुडिशियल मेजोरिटेरियनिज्म जस्टिफाइड मतलब हाल ही में एक डिमोनिटाइजेशन पे एक जजमेंट आया था जिसमें कि एक बेंच में चार लोगों ने, चार जजेस ने एक ओपिनियन दिया जो प्रिवेल करता है और एक ने डिसेंटिंग व्यूज दिए। तो इसका क्या मतलब है? आप नंबर का गेम अगर देखते हैं तो फोर इज टू वन का जजमेंट था, और फोर इज टू वन के जजमेंट में कहा जाता है कि शायद आप वही सोच रहे हैं जो चार सही बोल रहे हैं, एक ने जो डिसेंट किया है क्या वो गलत है। इसी के ऊपर ही पूरा आर्टिकल लिखा हुआ है कि क्या यहां भी नंबर गेम होगा। भाई सारे ही जजेस हैं, सारों, सारों ने ही लॉ की पढ़ाई कर रखी है, लॉ को देख रखा है, एक्सपीरियंस है उनका। तो चार एक तरफ एक एक तरफ कैसे गया, एक सबसे बड़ा डाइकोटॉमी ये है। दूसरा, अगर एक डिसेंट कर रहा है तो उसकी वॉइस इतनी कम हो जाएगी, कर्व हो जाएगी कि हो सकता है उसको कोई तवज्जो ही ना दे, उस बात को सुनी ही नहीं जाए, और यही लगभग देखने को मिल रहा है। तो जुडिशरी वाले पेज में छोटी चीजें लिखिएगा कि जुडिशियल रिफॉर्म में एक हमारे दिमाग में ये भी चीज आ रही थी जो हम इसमें से निकालें।
बड़ा बढ़िया वर्ड हम आपको देने वाले हैं, a meritorious minority decision, a meritorious minority decision irrespective of the impeccability, irrespective of the impeccability of its reasoning receives little weightage in terms of its outcome. Number का गेम इतना हो गया है जुडिशरी में कि भले ही डिसेंटिंग व्यू का जबरदस्त लॉजिक था, परंतु उसको लॉजिक, उसका वो लॉजिक सामने नहीं आ पाएगा, या लोग उसको समझ नहीं पाएंगे, या उसको सराहना नहीं मिल पाएगी, अप्रिसिएशन नहीं मिल पाएगा। परंतु कई बार देखा गया है कि यही डिसेंटिंग व्यू, सॉरी, यही डिसेंटिंग व्यू कभी ना कभी आगे चल के एक सच्चाई में कन्वर्ट होता है, एक अलग ही लॉ में कन्वर्ट होता है। जैसा कि आपको कुछ एग्जांपल देना चाहेंगे। The dissenting opinion of Justice H R Khanna in ADM Jabalpur versus Shivkant Shukla 1976 केस, बड़ा ही इंपॉर्टेंट केस है। ADM Jabalpur versus Shivkant Shukla case 1976, upholding the, देखिएगा एच आर खन्ना साहब अलग डिसेंट किए, इन्होंने बोला upholding the right to life and personal liberty even during the situations of constitutional exceptionalism is one of the prime examples. इनका कहना था कि in any circumstance right to life and personal liberty can not be taken away. आप खुद देखिएगा, क्या आज आप इसकी बात नहीं करते? क्या बहुत सारे जजमेंट्स भी निकल के नहीं आया? पर ये 1976 की बात है, तो डिसेंटिंग व्यू था, बाकी लोगों ने बोला कि नहीं, they can be curbed, but इन्होंने बोला नहीं, इट कैन नॉट बी कर्व्ड। आखिरकार 25-30 साल बाद चीजें वही निकल के सामने आई। राइट टू लाइफ को आप देख सकते हैं, इंटरप्रेट कर सकते हैं, क्या बड़ा एम्बिट ले रखा है उसने। अगर आपको इससे विश्वास नहीं हो रहा तो हम आपको दूसरा दिखाते हैं। The dissenting opinion of Justice Subba Rao in the Kharak Singh versus State of UP, again a very important judgment. Kharak Singh versus State of UP 1992, sorry 1962. Subba Rao साहब ने बोला upholding the right to privacy which received the judicial stamp of approval very recently. सोचिए 1962 में डिसेंटिंग व्यू आता है खड़क सिंह केस में, Subba Rao, Justice Subba Rao said and gave a dissenting view than the majority of the bench judges, and he said that we are up, or he is upholding the right to privacy, that yes there is right to privacy. आखिरकार में 2017 में जाके पुट्टू स्वामी केस में आपको वो देखने को मिलता है। तो इसका मतलब है कि नंबर गेम से हमें हटना पड़ेगा दूर।
A dissenting view, if it is having the merit, if it is having that integrity, if its impeccability is strong, it must also be taken into consideration by the bench. सोचना पड़ेगा कुछ इसके लिए और कुछ ना कुछ जरूर तरीका निकालना पड़ेगा कि बस ये ना लगे कि ये इन्होंने जो बोला है, जो डिसेंट कर रहा है, जैसे पांच लोग का बेंच है, तीन लोग एक बात बोलते हैं, दो लोग एक बात बोलते हैं, तो दो लोग को कहा जाता है कि डिसेंट कर रहे हैं, तो उनकी तवज्जो कम हो जाती है, तीन लोग का मेजोरिटी जजमेंट मान लिया जाता है। आइए कुछ और देखते हैं इसी में। <clears throat> कुछ लोगों ने रिसर्च की, जैसे कि योगेश प्रताप सिंह, आपको याद नहीं रखना है। Rate of judicial dissent at the height of the emergency in 1976, जब 1976 में आपका हाइट ऑफ इमरजेंसी थी, ये एडीएम जबलपुर वाला केस तभी का है, वाज अ मियर 1.27%। जब इमरजेंसी का टाइम था तो रेट ऑफ डिसेंट कितना था? 1.27%। मतलब पूरे जजेस जो बेंच में थे सिर्फ 1.27% ही डिसेंट के केस देखे जाते थे। अपोज टू 10.52% इन 1980। अचानक से 1980 में, 82 में, 1980 में ये 10% से ज़्यादा हो गया डिसेंट। तो क्या इमरजेंसी के टाइम में लोगों ने सूझबूझ कम कर ली थी, या वो खिलाफ नहीं जाना चाहते थे, या फिर डिसेंट ही नहीं करना चाहते थे? कुछ भी हो सकता है। I am not commenting on anything, but I am just saying कुछ भी हो सकता है। The study also found that the rate of dissent where the Chief Justice was a part of the bench was lower than in those cases where the Chief Justice was not on the bench. कई बार चीफ जस्टिस साहब अगर बेंच पे बैठे हैं, उस बेंच में हैं, तो वहां पे डिसेंट कम देखा जाता है, और जहां पे वो नहीं है वहां डिसेंट ज्यादा देखा जाता है। ऐसा क्यों? हो सकता है कि चीफ जस्टिस साहब अपने आप को वहां पे बनाने के लिए, आधिपत्य बनाने के लिए शायद बात करते होंगे, जो भी होता होगा हमें नहीं पता है। I am just commenting, पता नहीं, मतलब ये रिसर्च में आया। I am not sure what is happening, what is not happening, I am just commenting. As per certain reports it has been shown. <coughs> इसके पीछे क्या है किसी को नहीं पता। Such situations call into question the efficiency and desirability of head counting. जैसे आप क्या ना four is to one, three is to two, तो क्या ये इतना एफिशिएंट है कि आप थ्री इज टू टू में टू वाले को भूल गए? Procedures for a judicial determination on questions of national and constitutional importance. तो जब तक केसेस छोटे हों कोई दिक्कत नहीं है, पर जब नेशनल और कॉन्स्टिट्यूशनल इंपॉर्टेंस का इंपॉर्टेंस का केस है, वहां पे अगर कोई एक जस्टिस डिसेंट कर रहे हैं तो उनके लॉजिक को और उनकी इंपेकेबिलिटी को, उनकी रीजनेबिलिटी को समझना चाहिए।
इसके माध्यम से बस एक चीज हमें यही निकल के आती है, सिर्फ ये कह लेने से कि फोर इज टू वन का जजमेंट है तो सारे लोग सही हो गए, ये गलत होगा। वो एक जजमेंट आपके हिसाब से ठीक है, आप लोग जीत गए होंगे, अलग बात है अगर आप उसको जीत मानते हैं तो, पर एक जो अलग बोला है वो क्यों अलग बोला है, उनके लिए भी लॉ बराबर ही है। We must honour into why the dissenting view is there and what is the importance of the dissenting view. तो डिसेंट को कभी कर्ब नहीं करना चाहिए, उसको उतनी ही तवज्जो देनी चाहिए ताकि भविष्य में चल के चीजें आपको सीखने में मजबूर करेंगे और सीख पाएंगे आप। तो हमारा बस इतना ही सा कहना था और आज के पेपर में यही चीजें इंपॉर्टेंट लगी, बाकी तो सब बजट बजट ही था। इसको आप जुडिशियल वाले रिफॉर्म में लिख लीजिएगा, ये बड़ा बढ़िया है ये टॉपिक है कि जुडिशियल रिफॉर्म एक ये भी होना चाहिए कि डिसेंटिंग व्यू को भी तवज्जो मिलनी चाहिए, इसके लिए भी प्रोसेस होना चाहिए। और कोई भी अगर डिसेंट कर रहा है तो इसका मतलब है वो उस पोजीशन पे है, वो इतना इंपॉर्टेंट है, वो डिसेंट कर रहा है तो कुछ तो बात होगी। तो इसके ऊपर आप देख सकते हैं। ठीक, चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल आपसे। क्षमा कीजिएगा फिर से थोड़ा गला ख़राब हो गया है, क्योंकि कई बार इतनी क्लासेस हो जाती हैं, इतना एनर्जी लग जाता है कि आजकल ज़्यादा ही, और वायरल से हम कुछ ज़्यादा ही आजकल ससेप्टेबल हो गए हैं। तो आप लोग भी ध्यान रखिएगा, हम भी ध्यान रखेंगे अपना। बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए। आपको बता दें कि हमारा एक्सपीडिशन बैच था जो ऑलरेडी उन्नीस से चल रहा है और आरंभ बैच हमारा सत्ताईस से चल रहा था। वाई unacademy कोशिश की जा रही है हमेशा ही एक स्टैंडर्ड कंटेंट दिया जाए, इसलिए unacademy. ये आपका ईएमआई वाला पैटर्न है, आपको पूरा पैसा एक बार में नहीं देना होता है, आप ईएमआई बना के भी दे सकते हैं अपना पैसा। अगर टेस्ट सीरीज लेनी है तो वन नाइन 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 में आपको मिल जाएगी, सीएमसी कोड लगाइएगा, आपको ये टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी। पचपन प्लस टेस्ट होते हैं। और हमारा ये ऑफलाइन बैच है जो कि चार तारीख से चालू हो रहा है राजेंद्र नगर में, तो आपका स्वागत है वहाँ पे, आप लोग आ सकते हैं। और डैप सेशन हमारा फ्री है सभी के लिए चल रहा है, वो भी, उसमें भी आपका स्वागत रहने वाला है। जिन लोगों का भी इंटरव्यू कॉल है, बहुत बहुत धन्यवाद। और निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। आप बस निरंतर रहिए, सफलता खुद आपके पास आ जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Thank you so much, take care, जय हिंद, bye, thank you so much.